डॉक्टर साहब, welcome to just one question.
Thank you.
आज का जो क्वेश्चन मैं पूछने वाला हूँ ये ऑलमोस्ट तकरीबन सबके लिए है, हम्म? क्योंकि हर कोई लाइफ में कुछ ना कुछ काम तो करता ही है, है ना। जो होम मेकर्स भी होते हैं उनको हाउस वाइफ बोलते थे, लेकिन आजकल हम होम मेकर्स बोलते हैं। तो होम मेकर्स भी होते हैं, वो भी काम करते ही करते हैं, है ना। तो यूजुअली जो आ, आपकी एक हिस्ट्री टेकिंग होती है, इससे पहले कि कोई पेशेंट आके आपसे कंसल्ट करें, आपसे मिले, तो आपकी टीम में जो doctors होते हैं वो यूजुअली भी लेते हैं, और मैं वो देखता हूँ बहुत लाइन लगी होती है और बहुत लंबा फॉर्म होता है वो। उसमें एक फॉर्म में कॉमन चीज़ होती है, और वो क्यों है मैं आज तक नहीं समझ पाया, क्योंकि वो आ रहा है आपके पास सफ़ेद दाग का इलाज करने के लिए। तो जेंडर तो खैर समझ में आया, डेट ऑफ बर्थ कौन से, मतलब एज क्या है, एड्रेस क्या है। एक कॉलम फिल करना होता है, वो होता है occupation. ये मेरे पल्ले नहीं पड़ा कि occupation का सफ़ेद दाग से क्या लेने देना, इसलिए मैंने कहा सबके लिए।
जी।
सो हाउ इज, मेरा क्वेश्चन समझ गई?
जी।
Occupation क्यों, why is it necessary?
Occupation की आप काम क्या करते हैं, है ना?
एब्सोल्युटली.
हाँ, तो ऐसा हम इसलिए पूछते हैं कि आप काम क्या करते हैं। पहली चीज़, बहुत सारी चीज़ें समझ में आती हैं, ठीक है। अम, बहुत सारे एस्पेक्ट सफ़ेद दाग के साथ जुड़े रहते हैं। काम क्या करते हैं, अगर आप सोशल काम करते हैं जहाँ पर आपको सोशली बहुत एक्टिव रहना पड़ता है, आप सिंगर हैं, स्टेज पे रहते हैं, डांसर हैं, एक्टर हैं, बहुत सब तरह के लोग मुझसे मिल चुके हैं, पॉलिटिशियन हैं, किस तरह के आप प्रोफेशन में हैं, उससे ये पता चलता है कि आपको सफ़ेद दाग के साथ कितने लोगों को फेस करना पड़ता है, तो वो आपकी लाइफ को कैसे इफेक्ट करता है, ठीक है।
अच्छा, सोशल सोशली वो कैसे एक्सेप्टेबल है ये जानने के लिए?
अभी सुनो तो सही, एक सोशल एस्पेक्ट हुआ, ठीक है, कि आप कितने लोगों से मिलते हैं, ओके।
अच्छा, अच्छा, ओके,
सेकंड एस्पेक्ट होता है कि आप किसी केमिकल के संपर्क में तो नहीं आते हैं। अगर आप ऐसी जगह काम करते हैं जहाँ पर केमिकल्स का इस्तेमाल होता है, जैसे मान लीजिए फार्मर हैं, खेती करते हैं, तो खेती में आप खुद करते हैं या जैसे आप मुझसे फॉलो अप क्वेश्चन पूछते हो, वहाँ पे भी फॉलो अप क्वेश्चन है आगे।
हाँ,
एक आप क्या करते हैं, उसके बाद आगे क्वेश्चन। अगर आप फार्मर हैं तो आपसे अलग क्वेश्चन पूछा जाएगा, अगर आप टीचर हैं तो अलग क्वेश्चन पूछा जाएगा। अम, बहुत तरह के, मतलब आई थिंक इस छोटी सी वीडियो में ये बता पाना बहुत मुश्किल रहेगा। फिर उसके बाद अगर आप केमिकल्स के संपर्क में आते हैं या नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद कि आपका एटमॉस्फेयर कैसा है, क्या आप पूरा दिन एसी में बैठे रहते हैं, क्या आप पूरा दिन ज़्यादा धूप में रहते हैं, आप किस तरह के वेदर में काम करते हैं, occupation से वो भी पता चलता है। फिर पता चलता है कि ट्रैवलिंग जॉब है या नहीं है, घर का खाना मिलता है या बाहर ज़्यादा रहते हैं तो होटल का खाना ज़्यादा खाते हैं।
Okay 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 okay
ठीक है, तो उस एक छोटे से क्वेश्चन में, बहुत छोटा सा क्वेश्चन कि आप काम क्या करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हमें समझ में आती हैं।
हाँ देखिए, मैं भी अपने हार्ट के लिए अभी आ, गया था तो मुझसे पूछा गया था, वहाँ भी पूछा गया था कि आप काम क्या करते हो? मैंने कहा मैं टेलीविज़न में हूँ और ये काम करता हूँ। इससे पहले मैं you know reality TV करता था, बहुत स्ट्रेसफुल, मतलब बहुत प्रेशर होता उस काम में। तो उन्होंने भी मेरे को यही बताया कि मैं हार्ट के लिए गया हूँ तो आपका बहुत स्ट्रेसफुल जॉब है, मतलब परेशानी वाली जॉब है। सेल्समैन हो गया, ऑटो कार सेल्स वाले हो गए, अदरवाइज सेल्स वाले भी हो गए, उनको टारगेट्स मीट करने होते हैं, मार्केटिंग वाले होते हैं, टेलीविज़न में जो लोग होते हैं, इनका बहुत स्ट्रेसफुल होता है, बहुत ज़्यादा पेशेंट्स आते हैं हार्ट के लिए। तो आपके इसमें जो आप occupation पूछते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा लोग जो आते हैं आपके पास में, वो कौन से occupation के होते
यहाँ मैं थोड़ा डिफर करती हूँ। यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं ना, आजकल की जनरेशन की मैं बात करूँगी, इररिस्पेक्टिव कि वो क्या काम करते हैं, उसके अलावा वो ये कहते हैं मैम हमारा तो जॉब ही ऐसा है, चाहे वो वकील आ रहा है मेरे पास, चाहे वो मेरे पास पॉलिटिशियन आ रहा है, चाहे वो मेरे पास स्कूल की टीचर्स आ रही हैं, जो आ रहा है वो यही बोलता है मैम हमारा तो जॉब ही स्ट्रेसफुल है, हम क्या करें।
हैं? हम्म।
तो मैं उनको एक ही जवाब देती हूँ कि स्ट्रेसफुल तो मेरा काम भी बहुत है, बट अगर मैं अपने उस स्ट्रेस को अपने कंसल्टेशन के टाइम या अपने काम करते हुए साथ लेकर आऊँगी तो मैं आपको अपना बेस्ट नहीं दे पाऊँगी। तो सेम सलाह मैं उनको देती हूँ कि काम का स्ट्रेस काम पे रखें और जब घर आते हैं या कोई अपनी और कोई एक्टिविटी करते हैं जहाँ आप थोड़ा रिलैक्स फील कर सकते हैं, वो ज़रूर करें। वो मैं उनको सजेशन देती हूँ। बाकी अगर कोई ऐसा स्ट्रेस है जो मैं उनको मैनेज करवा सकती हूँ, फॉर एग्जांपल कि कोई लेटर लिख के देना है कि हम बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग नहीं कर सकते हैं, तो आप हमें एक लेटर लिख के दे दीजिए रिकमेंडेशन का कि आपको थोड़ा स्टेबल जॉब चाहिए। I do that as well. बच्चों के लिए कि धूप लगवाने के लिए ज़रूरी है, धूप से बचना है तो पीटी के पीरियड में ना जाएं, तो हम ये सब भी करते हैं। तो occupation के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं आपके काम के साथ साथ, वो सभी डिस्कस करके उन सभी को देखते हुए ही इलाज पॉसिबल हो पाता है। क्योंकि आ, सिर्फ अगेन मैं हमेशा ही ये बात बोलती हूँ कि सिर्फ दवा आ, मिल जाना, लोग मेरी यूट्यूब वीडियोस देख के कई बार मुझे बताते हैं आपकी दवा ना हम खा लेते हैं, हम ले लेते हैं आपसे एक बार ही और फिर हम खा लेते हैं। वो क्यों ऐसे करते हैं? क्योंकि उनको लगता है सिर्फ दवा से सब कुछ हो जाएगा। दवा से सब कुछ नहीं होता। आपका स्पेसिफिक केस, आपका स्पेसिफिक काम और आपके स्पेसिफिक वर्क कंडीशंस, उन सबको एनालाइज, उन सबको देखकर मुझे आपको ट्रीटमेंट भी बताना पड़ेगा, मुझे आपको दवा भी बतानी पड़ेगी, मुझे आपको लाइफस्टाइल चेंजेस भी बताने पड़ेंगे।
तो अभी आपने जवाब देते देते कहा था कि आप कोई ऐसा काम करते हो जिसमें आप केमिकल्स के संपर्क में आते हो।
जी।
Like I know this lady, वो कपड़े डाइंग करते हैं ना, उसमें काम करते
हम्म। हम्म।
हैं, और she is also a vitiligo patient.
Vitiligo. हम्म।
तो इज इट पॉसिबल, क्वेश्चन सुन लीजिए, इज इट पॉसिबल कि क्या जो वो काम करते हैं इसकी वजह से उनको Vitiligo है?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। और सिर्फ रंग डाई की वजह से सफ़ेद दाग नहीं होते हैं। अ, अगरबत्ती की फैक्ट्रीज़ में काम करने वाले लोगों को होता है, मोमबत्ती की फैक्ट्री में काम करने वाले लोगों को होता है, अ, पार्लर में, सैलून में जो हेयर कलर करते हैं, अ, जो लोग कर यूज़ कर रहे होते हैं उनको हो जाता है। अम, उसके अलावा जो रबर की फैक्ट्रीज़ में काम करते हैं, बहुत तरह के यू नो काम होते हैं सर जहाँ पर केमिकल्स यूज़ होते होते हैं। कभी-कभी तो मुझे बहुत ज़्यादा समझना भी पड़ता है कि कौन सा केमिकल आप यूज़ करते हो। कई बार अब वो देखो फिर इसमें भी है, मैं पूछती हूँ आप केमि काम करते हैं, हाँ जी हमारा केमिकल्स वाला काम है, पर हम वहाँ साइट पे नहीं जाते हैं, हमारा तो सिर्फ एडमिन का काम है। तो वहाँ chemical out of the question हो गया कि पेशेंट को केमिकल एक्सपोजर नहीं है।
करेक्ट, एब्सोल्युटली।
तो अगेन केमिकल्स बहुत तरह के हैं, बहुत तरह के आजकल यूज़ हो रहे होते हैं। आप उनके संपर्क में कितना आ रहे हैं, फार्मिंग मैंने बोला, और आपका संपर्क उनसे हो रहा है या नहीं हो रहा, या सिर्फ आप एडमिनिस्ट्रेशन में ही रहे और आप केमिकल से दूर रहे, तो वो फिर आपके लिए वैलिड नहीं है क्वेश्चन। तो बहुत तरह के क्वेश्चंस केमिकल्स के साथ भी जुड़ जाते हैं।
तो कोई ऐसा कोई क्लासिकल एग्जांपल है जहाँ पे किसी को सफ़ेद दाग हो रहे हो उनकी occupation की वजह से और उन्हें पता ही ना हो या आपको भी ना पता हो?
हम्म, ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स हैं, बहुत लोग हैं जिनको ये एहसास ही नहीं होता कि काम की वजह से उनको ये प्रॉब्लम हो रही है, और कई बार बहुत ज़्यादा कई बार डिस्क्लोज भी नहीं करते कि क्या काम कर रहे हैं। रिसेंटली एक पेशेंट है मेरे पास, ऑलमोस्ट ठीक हो चुकी हैं, नब्बे परसेंट ठीक हो चुकी हैं, दस परसेंट दाग उनके हाथ पे ही बचा है, ठीक है, हाथों पे दाग है, और अ, उनके पेरेंट्स काफ़ी हैप्पी हैं।
अच्छा,
अ, मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करती हैं तो हमेशा बुर्का पहन के मेरे पास आई हैं, जहाँ पैच है बस उतना ही दिखाती हैं, जैसे यहाँ पैच है, आँख पे पैच था, बस उतना ही दिखाया है मुझे या हाथ पे दिखाया है। तो कभी बात ही नहीं हुई अ, कि वर्किंग में लिखवा दिया सेल्फ एम्प्लॉयड कि हम खुद से अपना काम करते हैं, तो इससे ज़्यादा कभी बात ही नहीं हुई। पेशेंट शुरू में ही अगर ठीक होने लग जाएँ तो बहुत ज़्यादा दिमाग भी कई बार इस तरफ नहीं जाता है, रिकवरी मेंटेन करने में ही लगा रहता है। तो आखिर में उनके फादर साथ में आते हैं हमेशा, तो उन्होंने मुझे कहा कि देखिए अब तो शादी करनी है, ऐसी बातों बातों में, अब तो शादी करनी है, बस अब ये दस परसेंट भी जो बचा है ये ठीक हो जाए, वैसे तो ये डेंटिस्ट हैं।
एंड मैं ऐसे थी कि आपने मुझे तो कभी ये बात ही नहीं बताई कि वो डेंटिस्ट हैं। तो वो भी थोड़ा हैरान हो गए कि इनको ऐसा क्या फ़र्क पड़ गया कि ये डेंटिस्ट है, पेशेंट तो ठीक हो रही है और क्यों जानना चाहती है ये कि किस तरह की ये डॉक्टर हैं। अब देखिए एक नॉर्मल प्रैक्टिशनर में, नॉर्मल डॉक्टर में और डेंटिस्ट या किसी गायनोकोलॉजिस्ट में फ़र्क है, क्योंकि अगर आप सिर्फ नॉर्मल, जैसे अब हम लोग आयुर्वेदिक क्लिनिक कर रहे हैं तो मुझे ग्लव्स पहनने की बहुत कम ज़रूरत पड़ती है।
अच्छा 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 हाँ ओके ओके।
अब उनको डेंटिस्ट हैं तो वो ग्लव्स के बिना तो उनका काम ही नहीं होगा, और ग्लव्स जो हैं वो रबड़ के बनते हैं। अब आप रबड़ के ग्लव्स अगर पहन रहे हैं तो ये तो शुक्र है कि उनका एक दाग जो बचा हुआ है वो थोड़ा सा ही बचा है, बट अगर वो बढ़ रहा हो और मुझे ना ही बताओ कि आप क्या काम करते हो तो कई बार मिस भी हो जाती हैं चीज़ें। तो वो तो चलिए अच्छा केस है कि दस परसेंट ही बचा है, तो मैंने उस दिन बताया उनको कि आपको अपने रबर ग्लव्स चेंज करने हैं, दूसरी तरह के ग्लव्स लेने हैं। बट ये बताना अगेन डॉक्टर से कुछ भी छुपाना नहीं चाहिए, सब कुछ बताना चाहिए।
और उन्होंने occupation में लिखा था सेल्फ एम्प्लॉयड, तो ऑब्वियसली कैसे?
सेल्फ एम्प्लॉयड कि हम अपना काम करते हैं, भाई अपनी क्लिनिक है, उन्होंने बोला हम तो काम करते हैं अपना।
हाँ अच्छा, आप गेस भी नहीं कर सकते थे कि वो डेंटिस्ट हैं।
तो मैं ऐसा पूछती हूँ ना, अपना काम करते हैं तो कोई केमिकल्स वाला, देखिए एक लिमिटेशन है एक डॉक्टर की भी क्वेश्चंस पूछने की, मैं कहाँ तक पूछ सकती हूँ कि अलग वे में भी ले जा सकते हैं कि क्यों इतने क्वेश्चन पूछ रही है, इसलिए।
करेक्ट. I know I know I know I know I know I know. तो पर ये तो अच्छा हुआ जब मैंने क्वेश्चन ब्रिंग अप किया, इसमें बहुत बड़ी सीख है जो Vitiligo के पेशेंट्स हैं, सफ़ेद दाग के जो पेशेंट्स हैं उनके लिए भी एक सीख है कि जब हिस्ट्री टेकिंग होती है, हाँ occupation की जब बात करें तो बस यूं ही ना बोल दे क्योंकि उसका कोई लेना देना नहीं।
तो ध्यान से बात करें, ध्यान से बताएं।
मैं भी यही सोच रहा था क्या लेना देना क्या है, मैं क्या काम करता हूँ या करती हूँ, इसका सफ़ेद दाग से क्या लेना देना। तो ऑब्वियसली ऐसे ही। अच्छा, तो यहाँ पे इससे मालूम पड़ता है कि हो सकता है कि आप क्या काम करते हैं उसकी वजह से ही आपको सफ़ेद दाग हो, तो उसको हटाया जा सके।
जी बिल्कुल।
फैंटास्टिक डॉक्टर साहब। देखो ना, आज आपने जो ये जो ये जो पर्टिकुलर सेगमेंट हमने किया occupation के ऊपर, मुझे नहीं पता था कि इतना इंटरेस्टिंग हो सकता है। This is fantastic, eye opener था। ये कहानी मैंने पहले भी सुनी आपसे, है ना?
हाँ जी,
ये अमेज करती है मेरे को, लेकिन इतना डिटेल में नहीं हमने बात की थी। बट दिस इज़ फैंटास्टिक, आपने बहुत ही सिंपल क्वेश्चन का बहुत सिंपली आंसर किया, यही खासियत है आपकी।
thank you.
Thank you very much.